स्टूडेंट welcome आज हम अध्ययन करेंगे Class 9th Lesson 7 packing अर्थात सामान बांधना। इस कहानी के राइटर हैं जेरोम के जेरोम। कहानी का पैराग्राफ नंबर वन। मैंने कहा कि मैं पैक करूँगा। मैं अपनी पैकिंग की कला पर गर्व महसूस करता हूँ। पैकिंग मेरी कई चीज़ों में एक वह कला है जिसमें मैं सब जीवित व्यक्तियों में मैं हूँ जो इसके बारे में जानता है। यह मुझे स्वयं को आश्चर्यचकित कर देता है कि और कितने प्रकार की चीज़ें हैं। मैंने जॉर्ज और हैरिस पर इस बात का प्रभाव डाला और उनसे कहा कि वे इस मामला को मेरे ऊपर छोड़ दें। वे मेरे प्रस्ताव पर एकदम तैयार हुए, जैसे कि यह एक रहस्यमय बात हो। जॉर्ज ने अपने आप को आराम कुर्सी पर फैला लिया और हैरिस ने अपने पैर टेबल पर फैला लिए। कहानी का पैराग्राफ नंबर टू। मैं यही तो नहीं चाहता था जो मेरा लक्ष्य है। मेरा मतलब था कि मैं इस काम में बॉस बनूं और हैरिस व जॉर्ज मेरे निर्देशों के अनुसार कार्य में लगें। मैं उन्हें बार बार एक तरफ हटाता और बोलता, ओह तुम छोड़ो, मुझे करने दो, यह बड़ा सीधा सा काम है। वास्तव में मैं उन्हें शिक्षा देना चाहता था, जैसा कि तुम कह सकते हो। उनका इस काम को इस तरह से लेना मुझे चिढ़ा दिया। मुझे कोई और चीज़ इतना नहीं चिढ़ाती जितना कि जब मैं काम कर रहा होता हूँ तब दूसरे लोगों का कुछ काम नहीं करना। कहानी का पैराग्राफ नंबर थ्री। मैं एक बार एक व्यक्ति के साथ रहा था जो इस तरह मुझे पागल बना दिया करता था। वह सोफे पर आलस्य से पड़ा रहता और मुझे कई घंटों तक काम करते हुए देखता रहता था। उसने कहा कि उसे मुझे इस तरह गड़बड़ करते देखना बड़ा अच्छा लगता है।
अब मैं उस तरह का व्यक्ति नहीं हूँ। मैं चुपचाप बैठ नहीं सकता जबकि कोई दूसरा गुलाम की तरह काम कर रहा हो। मैं उठ खड़ा होता और नियंत्रण करते हुए चारों तरफ मेरे हाथ मेरे पॉकेट्स में डालते निर्देश देते कि उसे क्या करना चाहिए देखना चाहता हूँ। यह मेरी ऊर्जात्मक प्रकृति है। मैं इससे बच नहीं सकता। कहानी का पैराग्राफ नंबर फोर। हालाँकि मैंने कुछ नहीं कहा, पर पैकिंग प्रारंभ किया। यह मैंने सोचा था कि यह काम होगा, उससे ज़्यादा लंबा काम था, किंतु अंततः मैंने बैग का काम पूरा किया और मैं उस पर बैठा व उसके पट्टे बंद किए। तब हैरिस ने कहा, क्या तुम इसमें अपने बूट नहीं रख रहे हो? मैंने चारों तरफ देखा और पाया कि मैं इस काम को भूल गया। यह हैरिस का काम था। उसने बैग को बंद करने व पट्टे को बांधने तक कुछ नहीं बोला और निश्चित ही जॉर्ज हंसा। उसका अर्थहीन हास्य मुझे चिढ़ाने का। उन्होंने मुझे इतना मूर्ख समझा। कहानी का पैराग्राफ नंबर फाइव। मैंने बैग को खोला और बूट्स अंदर पैक किए और तब जैसे ही मैं उसे बंद कर ही रहा था कि एक भयपूर्ण विचार मुझे आया। मैंने अपना टूथब्रश पैक किया या नहीं? मैं नहीं जानता था ये कैसे हुआ, किंतु मैं यह कभी नहीं जानूँगा कि मैंने ब्रश पैक किया या नहीं। मेरा टूथब्रश एक ऐसी चीज़ है जो मेरे मस्तिष्क में आता रहता है जब मैं यात्रा पर होता हूँ और मेरा जीवन दुख से भर जाता है। मैंने स्वप्न सा देखा कि मैंने उसे पैक नहीं किया है और एक ठंडे पसीने में जागा और उसे ढूँढने लगा। और सुबह मैंने उसे उपयोग करने से पहले पैक किया और फिर से उसे पाने के लिए बैग खोला और यह हमेशा होता है और यह चीज़ हमेशा बैग से बाहर आती है और उसे फिर से पैक कर भूल जाता हूँ। इस बार भी ऐसा ही हुआ और मैं ऊपर दौड़ा और अंतिम क्षण में उसे लिया और पॉकेट के रुमाल में लपेट कर रेलवे स्टेशन ले गया।
कहानी का पैराग्राफ नंबर सिक्स। निश्चित ही मुझे सभी नश्वर वस्तुओं को उलट पुलट करना था, मैं उसे पा नहीं पाया। मैंने भली भांति सब चीज़ों को उसी तरह पाया जैसे संसार के निर्माण के समय जब अव्यवस्था का शासन था। निश्चित ही मैंने जॉर्ज व हैरिसन के ब्रशेस को अठारह बार पाया, पर मैं अपने टूथब्रश को नहीं पाया। मैंने फिर एक एक करके चीज़ों को रखा और हर चीज़ को हिला डुला कर देखा। फिर मैंने उसे एक बूट में पाया, फिर से मैंने उसे पैक किया। कहानी का पैराग्राफ नंबर सेवन। जब मैंने काम समाप्त कर लिया तो जॉर्ज ने पूछा कि साबुन अंदर है या नहीं। मैंने कहा कि मुझे थोड़ी भी परवाह नहीं है कि साबुन अंदर है या नहीं, और मैंने बैग को धक्के से बंद किया और उसके पट्टे कसकर बंद कर दिए और फिर पाया कि मैंने अपना चश्मा पैक कर दिया है और मुझे उसको फिर खोलना पड़ा। बैग को अंततः रात्रि दस बजकर पाँच मिनट को बंद कर दिया और फिर बड़े भोजन के हैम्पर से काम था। हैरिस ने कहा कि वह बारह से भी कम घंटों में यात्रा शुरू करने जा रहा है और उसने सोचा कि उसे व जॉर्ज को थोड़ा आराम करना पड़ेगा। मैं सहमत हुआ और बैठ गया और उन्हें जाना था सो चले गए। कहानी का पैराग्राफ नंबर एट। उन्होंने एक हल्के दिल की भावना से शुरू किया, स्पष्ट रूप से मुझे दिखाने के लिए कि इसे कैसे किया जाए। मैंने कोई टिप्पणी नहीं की, मैंने केवल इंतज़ार किया। जॉर्ज को अपवाद रूप से छोड़कर हैरिस दुनिया में सबसे खराब पेफर था और मैंने प्लेट्स का और कप्स का और केतली और बोतलों का और जार व कचौड़ियों का और स्टोव और केक्स का और टमाटरों इत्यादि का एक ढेर देखा और महसूस किया कि ये शीघ्र एक मज़ेदार जेम बनने जा रहा है।
और यही हुआ। उन्होंने एक कप तोड़कर शुरुआत की। यह पहली चीज़ थी जो उन्होंने की। उन्होंने यही काम किया, यह दिखाने के लिए कि वे क्या कर सकते हैं और आप इनमें दिलचस्पी लो। फिर हैरिस ने स्ट्रॉबेरी जैम को एक टमाटर के ऊपर पैक किया और उसे चूर चूर कर दिया। फिर उनको टमाटर को एक चाय के चम्मच से उठाना पड़ा। कहानी का पैराग्राफ नंबर नाइन। और फिर जॉर्ज की बारी थी और उसके पैर मक्खन पर पड़े। मैंने कुछ नहीं कहा, किंतु मैं आया और टेबल के किनारे पर बैठा और उनको देखता रहा और कोई बात उनको कहता उसके बजाय मेरी चुप्पी ने उन्हें चिढ़ा दिया। यह बात मैंने महसूस की। इसने उनको निराश तथा उत्तेजित कर दिया और उनके पैर चीज़ों पर पड़ गए और उन्होंने कुछ चीज़ों को अपने पीछे रख दिया और जब उनकी ज़रूरत पड़ी तब वह उन्हें खोज न सके और उन्होंने कचौड़ियों को नीचे रख दिया और ऊपर भारी चीज़ें रख दी और कचौड़ियों का चूरा हो गया। कहानी का पैराग्राफ नंबर टेन। उनसे हर चीज़ पर नमक बिखर गया और जहाँ तक मक्खन का सवाल है, मैंने कभी दो व्यक्तियों को एक या दो पेंस के मक्खन को पूरे जीवन में ऐसा होता कभी नहीं देखा जैसा उन्होंने किया। जॉर्ज ने उसे अपने स्लीपर से निकाला। उन्होंने उसे केतली में रखने की कोशिश की। वह अंदर जाए नहीं और उसके अंदर जो था वह बाहर आए नहीं। अंततः उन्होंने उसे खुरचा और उसे एक कुर्सी पर रख दिया और हैरिस उस पर बैठ गया और फिर उन्हें याद आया और वे पूरे कमरे में ढूँढने लगे। कहानी का पैराग्राफ नंबर इलेवन। मैं कसम से कहता हूँ कि मैंने उसे एक मिनट पूर्व कुर्सी पर रखा था, हैरिस ने कहा। मैंने तुम्हें यह करते स्वयं देखा। फिर वे कमरे के चारों ओर उसे ढूँढने लगे। फिर वे कमरे के बीच में मिले और एक दूसरे को घूरने लगे।
मैंने अभी तक ऐसी असाधारण घटना नहीं सुनी, जॉर्ज ने कहा। हैरिस ने कहा, इतनी रहस्यमय। फिर जॉर्ज घूमकर हैरिस की पीठ की तरफ गया और उसे देखा। अरे, यह यहाँ पर हमेशा से है, वह कुपित होकर बोला। कहाँ? हैरिस चिल्लाया और चारों ओर घूमा। जॉर्ज गुर्राया, खड़े रहो, क्या तुम खड़े रहोगे? और फिर वह उन्हें मिल गया और टी पॉट में उसे पैक कर दिया। कहानी का पैराग्राफ नंबर ट्वेल्व। कुत्ता मॉन्टमोरेंसी निश्चित रूप से इस मामले में था। मॉन्टमोरेंसी जीवन में आकांक्षा थी कि वह रास्ते में आए और उसे कोसा जाए। यदि वह रेंगता हुआ नहीं कहीं भी जाए जहाँ उसकी ज़रूरत न हो और एक सिरदर्द न बने और लोगों को पागल न बनाए और उसके सिर पर चीज़ें न फेंकी जाएं, तो वह महसूस करता है कि उसका जीवन व्यर्थ गया। किसी को उस पर लड़खड़ा जाना और घंटों तक उसे कोसा जाना उसके जीवन का उच्चतम लक्ष्य था, और जब वह अपने लक्ष्य में सफल हो जाता तो उसका गर्व सीमा पार हो जाता। कहानी का पैराग्राफ नंबर थर्टीन। वह आया और चीज़ों पर बैठ गया, ठीक जब वे पैकिंग करना चाहते थे, और उसने उस निश्चित विश्वास के साथ श्रम किया कि जब भी कभी हैरिस या जॉर्ज किसी चीज़ के लिए हाथ बढ़ाएं तो उसकी ठंडी नम नाक उनके हाथ में उस वस्तु की जगह आए। उसने अपने पैर जैम में डाले। वह चाय के चम्मच के बारे में सोचने लगा और उसने ऐसा स्वांग किया कि नींबू नहीं चूहे थे और हैम्पर में पैर डाले और उनमें से तीन को मार डाला, इसके पहले कि हैरिस उन्हें फ्राइंग पैन में डालता। कहानी का पैराग्राफ नंबर फोर्टीन। हैरिस ने कहा, मैंने उस कुत्ते को प्रोत्साहित किया, मैंने उसे प्रोत्साहित नहीं किया। इस प्रकार के कुत्ते को किसी प्रोत्साहन की आवश्यकता नहीं थी। यह उसका स्वाभाविक पाप था जो उसे इस प्रकार की चीज़ें करवाता था। रात बारह बजकर पचास मिनट तक पैकिंग हो गया था और हैरिस एक बड़े हैम्पर पर बैठ गया और उसने उम्मीद की थी कि कोई भी चीज़ टूटी हुई नहीं मिलेगी। जॉर्ज ने कहा, यदि कोई चीज़ टूटी तो टूटी। इस विचार ने उसे चैन दिया। उसने यह भी कहा कि वह सोने को तैयार है।
हम सभी सोने को तैयार थे। हैरिस भी हम लोगों के साथ सोना चाहता था और हम ऊपर चले गए। कहानी का पैराग्राफ नंबर फिफ्टीन। हमने बिस्तरों के लिए सिक्का उछाला और हैरिस को मेरे साथ सोना पड़ा। उसने कहा, तुम बिस्तर के अंदर या बाहर सोना पसंद करोगे, जे? मैंने कहा, मैं सामान्यतः बिस्तर के अंदर सोना पसंद करता हूँ। हैरिस ने कहा, यह अजीब है। जॉर्ज ने कहा, साथियों, मैं तुम्हें कितने बजे जगाऊं? हैरिस ने कहा, सात बजे। मैंने कहा, नहीं, छः बजे, मैं कुछ पत्र लिखना चाहता हूँ। हैरिस और मैं इस पर थोड़े मत भिन्न थे, किंतु अंततः हम भिन्नता को दो भागों में बांटना चाहते थे और कहा, साढ़े छः बजे। हमने कहा, जॉर्ज, हमें साढ़े छः बजे जगाना। कहानी का पैराग्राफ नंबर सिक्सटीन। जॉर्ज ने कोई उत्तर नहीं दिया क्योंकि वह कुछ समय के लिए सो गया था, इसलिए हमने बात को ऐसी जगह पर रखा जहां जब वह सुबह जागेगा तो उस पर लड़खड़ा जाएगा और हम स्वयं सो गए। आप सभी को अध्ययन के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। अभी आपके स्क्रीन पर बटन के रूप में दो वीडियो दिखाई दे रहे हैं। आप इनमें से किसी एक को चुनकर उस पर क्लिक करें और अपना आगे का अध्ययन निरंतर जारी रखें।